हेलो दोस्तों, साथ आप सही के मेरे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे जितने भी 5th Semester B.A Programme वाले बच्चे हैं और जिनके पास डिसिप्लिन में Education का सब्जेक्ट है। तो ये सब्जेक्ट जिस भी बच्चे के पास है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो कौन-कौन से क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे। Education in a plural society, ये सब्जेक्ट देख लो जिस बच्चे के पास है कौन-कौन से क्वेश्चन है जो पूछे गए थे। दो क्वेश्चन पेपर आप सबको मैं दिखाऊंगा, ये दोनों क्वेश्चन पेपर आप लोग कर लोगे तो आराम से आपके पासिंग मार्क्स कंफर्म में आ जाएंगे। तो जिनके पास भी ये Education का सब्जेक्ट है क्वेश्चन देख लो। और उससे पहले आप लोगों से बोलना चाहूँगा दोस्तों, जो भी बच्चे चैनल पर पहली बार आए हैं आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जो भी अपडेट होगी एसओ से रिलेटेड वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाएगी। और अभी मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में इनके आंसर भी आप सबको प्रोवाइड करवा दूंगा, कुछ क्वेश्चन के आंसर भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने भी बच्चे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और कोई डाउट या दिक्कत है तो Instagram पर मैसेज कर देना, लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप सभी को मिल जाएगा, और टेलीग्राम लिंक को भी ज्वाइन कर लेना। तो देख लो दोस्तों कौन-कौन से क्वेश्चन है जो पिछली बार एग्जाम में पूछे गए थे। दोनों क्वेश्चन पेपर पिछले साल के ही हैं, बस यही दोनों क्वेश्चन पेपर करने हैं, आराम से आपके पासिंग मार्क्स आ जाएंगे, उससे ज़्यादा ही आएंगे, ठीक है। तो देख लो कौन-कौन से क्वेश्चन है। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन पेपर का, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर स्टडी आप लोग जरूर करना। तो देखिए क्या बोला गया इसमें, सामाजिक गतिशीलता की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, सामाजिक गतिशीलता में शिक्षा किस प्रकार योगदान करती है। तो आपका ये पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, जेंडर और जेंडर रूढ़िवादी की व्याख्या करें, भारतीय समाज में प्रचलित लैंगिक रूढ़ियों के कुछ उदाहरण दें, ठीक है। तो आपका ये दूसरा क्वेश्चन हो गया, जेंडर और जेंडर रूढ़िवादी की व्याख्या करें, भारतीय समाज में प्रचलित लैंगिक रूढ़ियों के कुछ उदाहरण दें। तो आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया, तो ये भी आप लोग जरूर पढ़ना। अब तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका तीसरा क्वेश्चन। तीसरे क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, अपवर्जित पृष्ठभूमि से आने वाले छात्रों की शिक्षा की पहुंच और उनके द्वारा प्राप्त शिक्षा की गुणवत्ता पर आलोचनात्मक टिप्पणी करें। तो आपका ये तीसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो यही क्वेश्चन दोस्तों घुमा फिरा के पूछ लिए जाएंगे, बस थोड़ी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी तो वो आपको समझना होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन इसी तरह के आएंगे, इसी टॉपिक पे आएंगे। जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ ये कर लोगे आराम से आप लोग पास हो जाओगे, ठीक है। तो अब चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका चौथे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है चौथे के क्वेश्चन में, अपने पाठ्यक्रम के हिस्से के रूप में हिंदी मीडियम फिल्म देखी होगी, भारतीय संदर्भ में शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा और मानव भाषा से संबंधित मुद्दों पर चर्चा करें, मुद्दों पर चर्चा करें। तो दोस्तों आपने हिंदी मीडियम मूवी देखी होगी, जितने भी बच्चे हैं सभी बच्चों ने हिंदी मीडियम मूवी देखी होगी। तो उसी के ऊपर चर्चा करनी है। तो एक मूवी आपको दे देंगे तो उसी के ऊपर आपको चर्चा करने के लिए बोल दिया जाएगा, ठीक है। तो उन्हीं के मुद्दों पे चर्चा कीजिए जो हिंदी मीडियम में शिक्षा को लेके फिल्म बनाई गई है, एजुकेशन को लेके मूवी बनी है वो पूरी हिंदी मीडियम, तो वो अगर आप लोगों ने देखी है तो आप लोग लिख दोगे आराम से। अब पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। पांचवें क्वेश्चन में क्या बोला गया है। तो ये रहा आपका पांचवें का क्वेश्चन। पांचवें के क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, लैंगिक समानता की अवधारणा की व्याख्या करें। भारत में लैंगिक असमानता को दूर करने में शिक्षा क्या भूमिका निभा सकती है। तो आपका ये पांचवें का क्वेश्चन हो गया, तो ये भी आप लोग ज़रूर पढ़ लेना। अब छठा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका छठे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में बहुभाषावाद के संबंध में भाषा नीति की भूमिका की व्याख्या करें। तो दोस्तों आपको इसके ऊपर लिखना होगा बहुभाषावाद के ऊपर, तो ये आप लोग ज़रूर पढ़ना, ये कंफर्म है 90% क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये छठा क्वेश्चन आप लोगों को ज़रूर करना है बहुभाषावाद के ऊपर। अब सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका सातवें का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है सातवें के क्वेश्चन में, भारतीय संदर्भ में भाषाई अल्पसंख्यकों के संरक्षण के लिए बनाए गए संवैधानिक प्रावधानों और भारत में मातृभाषा शिक्षा के लिए इसके निहितार्थ पर विस्तार से चर्चा करें। तो ये आपका सातवें का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। आठवें क्वेश्चन में क्या बोला गया है। तो ये रहा दोस्तों आपका आठवें का क्वेश्चन। तीन पॉइंट दे रखे हैं, तीन के तीन में से दो के ऊपर टिप्पणी करनी है आपको। तो पहला पॉइंट है घर की भाषा एक अभाव के रूप में, फिर दूसरा पॉइंट है विविधता और बहुलवाद। तो दूसरा पॉइंट हो गया। अब तीसरा पॉइंट देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आठ क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले क्वेश्चन पेपर में। अब तीसरा पॉइंट देखिए, सामाजिक बहिष्कार। तो दोस्तों ये तीनों पॉइंट है, तीन में से दो के ऊपर टिप्पणी करनी है, तो ये सारे आप लोग याद कर लेना। तो आपका ये पहला क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो गया है जिसमें आठ क्वेश्चन पूछे गए थे। अब दूसरा क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन करने हैं बस आपको, ठीक है, और कुछ नहीं करना है। अभी मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जैसी वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। तो अब दूसरा क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं। तो ये रहा आपका दूसरा question paper, fifth semester BA programme education. तो इसमें देख लो कौन-कौन सा क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं। ये भी दोस्तों पिछले साल का ही क्वेश्चन पेपर है। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है पहले क्वेश्चन में, विविधता और बहुलवाद से आप क्या समझते हैं। अपवर्जित समूहों से आने वाले विद्यार्थियों की शिक्षा में एक शिक्षक को किस तरह से चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। तो आपका ये पहले का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। विविधता और बहुलवाद के ऊपर आपको लिखना है।
तो आपका ये पहला का क्वेश्चन हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन दोस्तों पिछले क्वेश्चन पेपर में भी पूछा गया है, जो मैंने अभी बताया था इससे पहले, उसमें भी ये क्वेश्चन घुमा के पूछा है, बस लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर दी है। तो इसी तरह से लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, क्वेश्चन ही वही सेम टू सेम होगा। तो आप लोगों को समझना है और आंसर यही लिखना होगा जो आप लोग पहले क्वेश्चन पेपर में लिखोगे। तो आपका पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका दूसरे का क्वेश्चन। इसमें देखिए दूसरे क्वेश्चन में क्या बोला गया है, भारत में धर्म और भाषा के संदर्भ में अल्पसंख्यक व्यक्तियों के शैक्षिक समावेशन में आने वाली चुनौतियों पर चर्चा कीजिए। तो आपका ये दूसरे का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो ये भी आप लोग ज़रूर पढ़ना। अब तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका तीसरे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है तीसरे के क्वेश्चन में, कक्षा में विद्यार्थियों की विविधता पर शिक्षकों की जागरूकता और विचारों का समावेशन करने के लिए अर्ध संरचित साक्षात्कार अनुचित के 10 सवाल बनाएं। तो आपका ये तीसरे का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका चौथे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है चौथे के क्वेश्चन में, सामाजिक गतिशीलता को बढ़ावा देने में शिक्षा की भूमिका पर तार्किक विवेचन करें। तो आपका ये चौथे का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। ये भी आप लोग जरूर पढ़ना। अब पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका पांचवे का क्वेश्चन। पांचवे के क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, लिंग संबंधी रूढ़ियों को चुनौतियों का सामना करने के लिए और समाजीकरण में शिक्षा की भूमिका पर प्रशासनिक उदाहरणों द्वारा चर्चा करें। प्रशासनिक उदाहरणों के द्वारा चर्चा करें। तो आपका ये पांचवे का क्वेश्चन हो गया, लिंग संबंधी रूढ़ियों को चुनौतियों का सामना करने के लिए और समाजीकरण में शिक्षा की भूमिका पर प्रशासनिक उदाहरणों के द्वारा चर्चा करें। तो आपका ये पांचवा क्वेश्चन हो गया। अब छठा क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका छठे का क्वेश्चन। इसमें देखिए क्या बोला गया है छठे के क्वेश्चन में, पारंपरिक कक्षा में पढ़ने और लिखने के कौशलों को सीखने की प्रकृति पर चर्चा करें। पारंपरिक कक्षा में पढ़ने और लिखने के कौशलों को सीखने की प्रकृति पर चर्चा करें। तो आपका ये छठा क्वेश्चन हो गया। अब सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये रहा आपका सातवें का क्वेश्चन। सातवें के क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, शिक्षक विद्यार्थियों की विविध भाषाई जागरूकता को कैसे संबोधित कर सकते हैं, उदाहरण सहित समझाएं। तो आपका ये सातवें का क्वेश्चन हो गया। अब आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं, आखिरी लास्ट है। तो ये रहा आपका आठवें का क्वेश्चन। इसमें तीन पॉइंट दे रहे हैं, दे रखे हैं, तो दो के ऊपर टिप्पणी करनी है आपको आठवें में, ठीक है। तो दो के ऊपर टिप्पणी लिखनी होगी। तो पहला पॉइंट देखिए स्कूली पाठ्याचार्य, फिर दूसरा पॉइंट है संविधान का अनुच्छेद तीस, ठीक है, संविधान का अनुच्छेद तीस, दूसरा पॉइंट हो गया। अब तीसरा पॉइंट देख लेते हैं।
तीसरा पॉइंट है लिंग समाजीकरण। तो ये दोस्तों 16 क्वेश्चन मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं, पहले क्वेश्चन पेपर में आठ क्वेश्चन और दूसरे क्वेश्चन पेपर में भी आठ क्वेश्चन। तो इसी तरह से जो आपका पेपर होगा Education का, आठ ही क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन पेपर कर लोगे तो आराम से आपके कंफर्म है हंड्रेड परसेंट पासिंग मार्क्स आ जाएंगे। बस यही करना है आप सभी को, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं ये पढ़ लोगे आराम से पास हो। और इनके अभी मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सबको बताएं, नेक्स्ट वीडियो में इनके कुछ आंसर भी बता दूंगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, जैसे ही वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। तो वीडियो हेल्पफुल लगी हो लाइक करना और दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर देना, उनकी भी हेल्प हो जाए। कोई डाउट या दिक्कत है तो Instagram पे मैसेज कर देना।